जय श्री महाकाल। एक बार फिर से आप सबका बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन आपके अपने परिवार अकाउंटिंग गुरु में। क्या हाल चाल है भैया आप लोगों के? आशा करते हैं कि सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, बहुत प्यारे होंगे और आप लोगों की जो पढ़ाई है वो बहुत अच्छे से चल रही होगी। तो चलिए आज हम बात करेंगे अपने कंपनी एक्ट 2013 के बारे में बात करेंगे। CA Foundation लॉ का ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, ठीक है बेटा। तो भाई सीधी सी बात है, जब भी, भी हम लॉ की बात करते हैं, जब भी हम किसकी बात करते हैं, लॉ की बात करते हैं, तो लॉ को समझने से पहले आपको ये चीज़ समझनी पड़ेगी कि हमारे जो ऑर्गेनाइजेशन हैं, हमारे जो आपके क्या हैं, ऑर्गेनाइजेशन हैं, इस ऑर्गेनाइजेशन को हम दो कैटेगरी में बांटते हैं। कितने कैटेगरी में बांटते हैं? दो कैटेगरी या दो टाइप में बांटते हैं। अच्छा, ये चीज़ हम Account में एक बार देख चुके हैं, ठीक है। जो बच्चे कंटिन्यू Account की क्लास ले रहे हैं उनको पता होगा कि सर Account, अ, जो आपका ऑर्गेनाइजेशन है वो हमारा दो कैटेगरी में बढ़ता है। एक होता है आपका प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन, एक क्या होता है आपका प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन, और दूसरा क्या होता है आपका नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन। दूसरा क्या होता है आपका नॉन प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है। तो ये जो प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन होता है, भाई सीधी सी बात है, इसका सीधा सीधा एक ही ऑब्जेक्टिव होता है कि भाई कैसे हम प्रॉफिट कमाएं। इसका सीधा ऑब्जेक्टिव होता है, जो प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन होते हैं इनका ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि सर हम कैसे प्रॉफिट कमाएं, अपना कस्टमर सेटिस्फैक्शन हम कैसे देखें। यानी कहने का मतलब है कि प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन में आपका जो कस्टमर सेटिस्फैक्शन है, इसके बेस पे बेटा कस्टमर सेटिस्फैक्शन के बेस पर हम क्या अर्न करना चाहते हैं, प्रॉफिट अर्न करना चाहते हैं। सही है कि नहीं है? सही है सर। और अगर हम नॉन प्रॉफिट की बात करें तो यहाँ पे कस्टमर सेटिस्फैक्शन तो होता ही है, लेकिन वहाँ पे जो ऑब्जेक्टिव होता है वो प्रॉफिट को कमाना नहीं होता है। ये सीधी सी बात है, इसी वजह से इसका नाम क्या पड़ गया, नॉन प्रॉफिट पड़ गया। अब इसी प्रॉफिट मेकिंग ऑर्गेनाइजेशन के जब हम एग्जाम्पल की बात करते हैं, जब हम किसकी बात करते हैं, एग्जाम्पल की बात करते हैं, यानी प्रारूपों की बात करते हैं, टाइप्स की बात करते हैं, तो यहाँ पे आपके तीन टाइप या तीन एग्जाम्पल बनकर आते हैं, जिनमें सबसे पहला नाम किसका है आपका, सोल प्रोपराइटर का है। क्या नाम है बच्चे? सोल प्रोपराइटर का है। दूसरा नाम क्या है आपका, पार्टनरशिप का है। दूसरा नाम क्या है आपका, पार्टनरशिप फर्म का है। और तीसरा नाम किसका है आपका, कंपनी का है। तो आज हम जो लॉ स्टार्ट करने जा रहे हैं।
वो लॉ इर्द गिर्द किसके घूमेगा? कंपनी के इर्द गिर्द घूमेगा, क्योंकि कंपनी का जो ऑर्गेनाइजेशन है, यानी इस तरीके का जो ऑर्गेनाइजेशन है, वो डील करेगा आपका क्या बेटा, कंपनी एक्ट 2013 के जितने भी रूल और रेगुलेशन हैं भाई, जो भी आप कंपनी का नाम सुनेंगे, जिस जो भी कंपनी है, चाहे पब्लिक कंपनी होगी, चाहे प्राइवेट कंपनी होगी, चाहे गवर्नमेंटेड होगी, चाहे नॉन गवर्नमेंटेड होगी, या चाहे सब्सिडरी होगी, होल्डिंग होगी, अभी ये अलग-अलग टाइप्स हम उसके पढ़ेंगे। लिमिटेड होगी, अनलिमिटेड होगी, लिमिटेड बाय शेयर्स होगी, वो हम अलग-अलग टाइप पढ़ेंगे, उसके लिए परेशान नहीं होना है। लेकिन अगर कंपनी शब्द लग जाए किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के पीछे, तो ये मान के चलिए कि आप कौन सा लॉ फॉलो करेंगे वहां पे, कंपनी एक्ट 2013 का लॉ क्या करेंगे, फॉलो करेंगे। बात क्लियर हो गई बच्चे, बात क्लियर हो गई। अब आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा होगा कि सर कंपनी के लिए तो आपने सेपरेट लॉ बता दिया, यानी कंपनी एक्ट 2013, क्या पार्टनरशिप के लिए भी कोई एक्ट है? बिल्कुल है, और वो भी हम आपके इसी CA Foundation वाले पोर्शन में क्या करेंगे, कवर करेंगे। और वो एक्ट आपका कहलाएगा आपका पार्टनरशिप एक्ट 1932 कहलाएगा। यानी कंपनी के लिए 2013, कंपनी एक्ट 2013 और पार्टनरशिप के लिए क्या है आपका 1932। अब आपके मन में एक विचार आ रहा होगा कि सर एक बात बताइए कि क्या कंपनी 2013 से पहले नहीं क्रिएट होती थी? क्या कंपनियां 2013 से नहीं क्रिएट होती थी 2013 से पहले? या अगर क्रिएट होती थी तो उनके लिए क्या कोई लॉ नहीं था? हाँ बेटा, भाई एक चीज जानिए, जब हम कंपनी एक्ट 2013 की बात करते हैं, जब हम किसकी बात करते हैं बेटा, कंपनी एक्ट 2013 की बात करते हैं, तो कंपनी एक्ट 2013 से पहले हमारे देश में जो एक्ट चलता था वो एक्ट आप लोग क्या करिए, उस एक्ट का क्या नाम था बेटा, कंपनी एक्ट 1956। नोट करते रहिए ये सब चीजें, सब क्या करते रहिए, नोट करते रहिए भाई। प्रेजेंट में जो आपका लॉ चल रहा है वो आपका कौन सा है, कंपनी एक्ट 2013 है। उससे पहले जो लॉ चलता था वो आपका क्या कहलाता था, कंपनी एक्ट 1956 कहलाता था। ठीक है, अब सर एक बात बताइए, क्या 1956 से पहले कंपनी नहीं चलती थी? हमने तो पढ़ा है ब्रिटिश इंडिया कंपनी चलती थी, बिल्कुल चलती थी। तो सर वहां पे अगर रजिस्ट्रेशन हमें कराना रहे, यानी वहां का अगर कोई लॉ हो तो बताओ। मैंने कहा बिल्कुल लॉ है बेटा। 1956 से पहले एक लॉ चलता था जिसे हम नाम देते हैं बी स्टेट फॉर्म लॉ।
क्या नाम देते हैं बेटा? B state form law. B का मतलब ब्रिटिश स्टेट हो गया, ब्रिटिश इंडिया। यानी अगर हमें 1956 से पहले अगर कंपनी क्रिएट करनी होती थी तो हमें जहां पे रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता था वो आपका क्या कहलाता था? बी स्टेट फॉर्म कहलाता था। क्या कहलाता था बच्चे? बी स्टेट फॉर्म कहलाता था। बताओ इतनी कुछ बातें कुछ समझ में आई कि नहीं आई? यानी प्रेजेंट टाइम में कंपनी एक्ट 2013, 2013 से पहले company act nine, nine, company act क्या है आपका 1956, और तीसरा क्या है आपका उससे पहले आपका बी स्टेट फॉर्म लॉ। ठीक है, बीच बीच में अमेंडमेंट हुए हैं, बीच बीच में आपके क्या हुए हैं? अमेंडमेंट हुए हैं। क्लियर है सर? ये अमेंडमेंट क्या होता है? देखिए ये जो शब्द है अमेंडमेंट, ये बार बार आप लोग सुनते मिलेंगे, अभी आप सुनेंगे इस शब्द को कई बार सुनेंगे। देखिए अमेंडमेंट का मतलब होता है अपडेशन। जैसे आप लोगों का फ़ोन कब जब कभी दो तीन महीना यूज़ करते हो तो दो तीन महीने बाद एक ठो नोटिफिकेशन आता है, प्लीज़ अपडेट योर फ़ोन या अपडेट योर ऐप, आता है कि नहीं आता? और जैसे ही आप अपडेट करते हैं तो उसमें कुछ नए फीचर आ जाते हैं, यानी पुराने फीचर तो रहते ही रहते हैं, कुछ नए फीचर आ जाते हैं। होता है कि नहीं होता बच्चे? होता है सर। तो ठीक उसी प्रकार से जैसे मान लीजिए कि आप कोई भी चीज़ यूज़ कर रहे हैं, अब आपको भी पता है कि जो आपका बिजनेस है वो डायनेमिक नेचर का है। याद रखिएगा, जो बिजनेस होता है वो किस नेचर का होता है बच्चे? डायनेमिक नेचर का होता है। लिख लीजिएगा कहीं पे। सर ये डायनेमिक नेचर क्या होता है? डायनेमिक का मतलब होता है बच्चे हर समय परिवर्तन होने वाला। हर समय क्या होने वाला आपका? परिवर्तन होने वाला। आप ये जानिए कि जो टेक्नोलॉजी आप यूज़ कर रहे हैं सुबह सुबह, उससे भी बेहतर टेक्नोलॉजी शाम को आप यूज़ करेंगे, और फिर अगले दिन उससे भी बेहतर टेक्नोलॉजी आप क्या करेंगे? यूज़ करेंगे। तो यानी कहने का मतलब है कि जब आप बिजनेस की बात करते हो तो बिजनेस का जो नेचर होता है वो आपका क्या होता है? डायनेमिक होता है, ना कि स्टैटिक्स होता है। स्टैटिक्स मतलब स्थिर होता है। क्या होता है बच्चे? स्थिर होता है। तो स्थिर नहीं है, ये डायनेमिक नेचर है। और डायनेमिक नेचर होने की वजह से हमें अपने लॉ को भी समय समय पे क्या करना पड़ता है? अपडेट करना पड़ता है। एग्जाम्पल आपको देखो, बचपन में आप जो हमारे मम्मी पापा होते थे, हमारे मम्मी पापा हमसे कहते थे कि बेटा जीवन में सब काम करना, लेकिन एक काम मत करना, कभी जुआ मत खेलना। हमसे कहते थे कि बेटा जीवन में सब काम करना, चोरी चकारी।
जुआ, ये सब मत करना। लेकिन आजकल के जो यंगस्टर हैं वो क्या कर रहे हैं, जैसे ही कोई भी मैच स्टार्ट होता है, मैच के स्टार्ट होने से पहले अपना टीम लगाना शुरू कर देते हैं। देखा जाए तो एक तरीके से जुआ ही तो है, एक तरीके से बैटिंग ही तो है। लेकिन उस बैटिंग को लेकर पहले नहीं था लॉ, लेकिन अब क्या कर दिया गया है, लॉ बना दिया गया है। पहले कोई टैक्सेशन नहीं था, अब 28% का टैक्सेशन है। तो ये चीज देखिए कि जैसे जैसे सिचुएशन बदलती है उसके आधार पे भी आपके लॉ क्या होते रहते हैं, चेंज होते रहते हैं। यानी लॉ अपडेट होता है, यानी लॉ अमेंडमेंट होता है या अमेंड होता है। बात क्लियर हो गई बेटा? तो ये अमेंडमेंट का मतलब समझ में आ गया, यानी अपडेशन। बात क्लियर हो गई। यानी पहले B state form, B state form के बाद कंपनी एक्ट 1956, कंपनी एक्ट 1956 से पहले बाद में आपका क्या, कंपनी एक्ट 2013। ठीक है, तो इस समय जो हम प्रेजेंट सिचुएशन पढ़ेंगे वो कंपनी एक्ट 2013 की पढ़ेंगे। बात क्लियर हो गई इतनी? आइए फिर आगे देखते हैं। देखिए, जब भी, भी हम कंपनी की बात करते हैं, सवाल ये उठता है कि सर एक बात बताइए, अब कोई भी ऑर्गेनाइजेशन कंपनी में या किसी भी ऑर्गेनाइजेशन को हम कंपनी कब कहेंगे? समझिए ध्यान से क्वेश्चन को, क्वेश्चन समझिए। क्वेश्चन क्या कहा मैंने कि सर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन, कोई भी ऑर्गेनाइजेशन का मतलब चाहे वो आपका सोल प्रोप्राइटरशिप हो, चाहे वो आपका पार्टनरशिप हो, या चाहे वो आपका नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन हो, या जो भी ऑर्गेनाइजेशन है आपके पास। भाई ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या होता है? Collection of the person for the same objective. Organisation मतलब संगठन। ऑर्गेनाइजेशन मतलब क्या आपका संगठन। आप हमारी क्लास में बैठे हैं तो ऑर्गेनाइजेशन का मतलब जहां पे दो या दो से अधिक लोग बैठे हैं किसी भी सामान्य उद्देश्य को पूरा करने के लिए। यही तो कहानी है। संगठन का मतलब क्या होता है? संगठित रहना। और संगठित का मतलब क्या है? जहां पर उद्देश्य समान रहता है, जहां पर जितने भी आपके सदस्य हैं, 4, 10, 5, 6, 10, कम से कम दो तो होने चाहिए। कम से कम कितने होने चाहिए? दो होने चाहिए। और एक कॉमन ऑब्जेक्टिव पे अगर वो काम कर रहे हैं तो इसका मतलब वो क्या है? संगठित हैं। और अगर संगठित नहीं है तो सीधी सी बात है उनके बीच में कोई भी संगठन नहीं बनेगा। एग्जाम्पल से समझते हैं। अभी देखो हाल ही फिलहाल आपने देखा होगा कि, अ, इलेक्शन की डेट अपने पूरे भारत में क्या कर दी गई है, अनाउंस कर दी गई है, कर दी गई है। अब जितनी भी पार्टियां हैं सब क्या कर रही हैं, अपने आप को स्ट्रांग कर रही हैं। अपने आप को स्ट्रांग करने का मतलब कभी इस पार्टी के साथ गठबंधन हो गया, कभी उस पार्टी के साथ गठबंधन हो गया, कभी उस पार्टी के साथ गठबंधन हो गया। यानी अगर वो एक पार्टी में आ रही हैं, जैसे मान लीजिए कि चार लोग यहाँ पे हैं, तीन चार लोग यहाँ पे हैं, ठीक है, चार लोग यहाँ पे हैं, चार लोग यहाँ पे हैं, ठीक है। अब ये अलग अलग लोग हैं, मान लीजिए ये क्या है, अलग अलग पार्टियां हैं। ये क्या है आपकी अलग अलग पार्टियां हैं। एक का नाम मान लीजिए बी है, एक का नाम मान लीजिए सी है। अब आप अंदाजा लगा लीजिए कि क्या क्या नाम है। एक का नाम क्या है, बी है, एक का नाम सी है, एक का नाम ए है, एक का नाम मान लीजिए जे है, एक का नाम मतलब मान लीजिए एस है, ठीक है। अब जो भी पार्टी हैं उनका नाम आप अपने हिसाब से रख लीजिएगा, नाम तो पकड़ पता ही चल गया होगा। अब अगर ये लोग अलग-अलग चुनाव लड़ रहे हैं तो सीधी सी बात है, बी वाले सी को गरियाएंगे, सी वाले ए को गरियाएंगे, ए वाले जेड को गरियाएंगे, जे वाले को गरियाएंगे, जे वाले एस को गरियाएंगे। मतलब गरियाने का मतलब ये है, हमारे यूपी में गरियाने का मतलब ये मत समझ लीजिएगा गाली गलौज करना, विरोध करना। गाली गाली वो अलग चीज़ होती है, विरोध करना वो हमारा विरोध करेंगे, हम क्या करेंगे, अपना विरोध करेंगे, ए, अपना कह रहे हैं, उनका विरोध करेंगे, हम उनका, वो हमारा। वो सुने हो ना, कभी सास कभी बहू थी, क्या था, कभी बहू कभी सास थी, ऐसे कुछ करके है। खैर उससे बात नहीं करेंगे। तो आप ये जानिए कि अगर वो हमारे पक्ष में नहीं है, इसका मतलब वो हमारे विपक्ष में है, और अगर हमें चुनाव जीतना है तो हमें अपनी छवि जनता के सामने क्या रखनी है, साफ। और जनता के सामने छवि तभी साफ हो सकती है जब सामने वाले की छवि हम क्या कर दें, खराब। ये तो होगा भाई, जनता हमें क्यों चुने, इसलिए चुनेगी ना क्योंकि सामने वाला खराब है, इसीलिए हमको चुन लेगी। खराब तो डार्लिंग हम भी हैं, हम भी तो खराब है, लेकिन हम उतना खराब नहीं है जितना फलाने खराब हैं। <laughs> यही तो होता है। अभी देखो बिहार में क्या था, जब तक गठबंधन नहीं हुआ, बिहार से आप है ना, देखिए जब बिहार में नीतीश सरकार थे, नीतीश और वो क्या नाम उनका, लालू, लालू भाई की पार्टी थी, तो नाम देखो लालू <laughs> नाम लेते हंसी आ जाती है, लालू। <laughs> खैर हाँ, आइए लालू से बात करें, मतलब <clears throat> लालू जी की पार्टी में चलते हैं। खतरनाक इंसान वो भी हैं, ठीक है भाई, बीस साल तीस साल राज किए हैं बिहार पे, हल्के में वो नहीं लेना चाहिए उनको भी, ठीक है। तो देखो जब क्या कहते हैं, बीजेपी अलग थी और ये नीतीश वाली और लालू वाली पार्टी एक में थी, ठीक है। तो बीजेपी वाले क्या करते थे, फलाने उनको लोगों पे हमला करते थे, अरे ये नहीं, ये गलत कर दिए, वो गलत कर दिए, ये गलत कर दिए। जैसे ही नीतीश ने क्या किया, उनको लालू वाली पार्टी को छोड़कर बीजेपी के साथ आ गए, ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक बीजेपी के सुर बदल गए कि नहीं बदल गए?
ऑटोमेटिक बीजेपी के क्या हो गए? सुर। क्यों? क्योंकि उद्देश्य एक हो गया। पहले दोनों का उद्देश्य क्या था? अलग अलग। अब उद्देश्य क्या हो गया? एक हो गया। अब बीजेपी वाले कभी भी नीतीश वाली पार्टी को कभी नहीं कुछ कहेंगे, लेकिन अब कौन कहेगा? अब लालू वाली पार्टी कहेगी। और ये राजनीति में चलता रहता है, क्योंकि संगठन का मतलब यही होता है कि जो हमारे उद्देश्य को फॉलो करे वो हमारे साथ है, जो हमारे उद्देश्य को फॉलो ना करे वो हमारे किसमें है? विपक्ष में है। बात क्लियर हो गई बेटा? तो सीधी सी बात है, एक बात बताइए सर कि जब हम संगठन की बात करते हैं तो संगठन समझ में आ गया कि नहीं आ गया? संगठन का मतलब क्या है कि भाई कम से कम दो लोग होने चाहिए, कम से कम कितने लोग होने चाहिए? दो लोग होने चाहिए और एक सामान्य उद्देश्य के लिए होने चाहिए। ये रिक्वायरमेंट होनी ज़रूरी है, ठीक है। अब सवाल ये उठता है कि सर एक बात बताइए, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है या ये जो संगठन है ये कंपनी में कन्वर्ट कब होगी या कन्वर्ट कंपनी में कब कन्वर्ट की जाएगी? तो बेटा इसका सीधा सीधा आंसर है, ध्यान से सुनना। कोई भी ऑर्गेनाइजेशन उठा के ले लीजिए, कोई भी आप ऑर्गेनाइजेशन उठा लीजिए, अगर वो, क्या बोला मैं, अगर वो कंपनी एक्ट 2013, कंपनी एक्ट 2013 या उससे पहले, उससे पहले के किसी एक्ट में रजिस्ट्रेशन करा ले। ध्यान से शब्द पढ़िए और ध्यान से चीज़ों को समझिए। मैंने क्या कहा कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन अगर अपने आप को कहाँ रजिस्टर्ड करा ले बेटा, कंपनी एक्ट 2013 में रजिस्टर्ड करा ले। कंपनी एक्ट 2013 में क्या करा ले? रजिस्टर्ड करा ले, या उससे पहले के एक्ट में रजिस्टर्ड करा ले, या करा चुकी हो। सर उससे पहले का एक्ट मतलब, अरे कंपनी एक्ट 2013 से पहले का एक्ट कौन सा है आपका? 1956। और 1956 से पहले क्या है आपका? बी स्टेट फॉर्म। भाई रतन टाटा का नाम सुना है आप लोगों ने? टाटा स्टील का नाम सुना है? टाटा स्टील आजादी से पहले की कंपनी है बेटा। टाटा स्टील आजादी से पहले की कंपनी है, ये मत सोचिएगा कि आजादी से बाद की कंपनी है। हमें आजादी कब मिली थी? 15 अगस्त 1947 में मिली थी। लेकिन टाटा स्टील की बात करें तो वो अठारह में रजिस्टर्ड हो रखी है। शायद साल मुझे कंफर्म नहीं है, लेकिन इतना कंफर्म जरूर है क्योंकि आपका आज़ादी से पहले की वो क्या है बेटा, कंपनी है। तो उसने अपने आप को रजिस्टर्ड कहाँ कराया होगा? बी स्टेट फॉर्म में ही तो कराया होगा। लेकिन जैसे ही कंपनी एक्ट दो हज़ार नाइनटीन फिफ्टी सिक्स आया होगा, वो अपनी कॉपी ले जाके कहाँ पे जमा कर दी होगी?
1956 में। और 1956 के बाद जैसे ही कंपनी एक्ट 2013 आया, फिर कॉपी रजिस्ट्रेशन वाली कहाँ जाके अपडेट करा दी होगी? 2013 में अपडेट करा दी होगी। समझ में आया? तो किसी ने पूछा कि भैया कंपनी कैसे क्रिएट होती है, तो आपका आंसर क्या होना चाहिए सर? या सॉरी, कंपनी कैसे बनती है, कैसे क्रिएट होती है, वो हम अभी बाद में चर्चा करेंगे। कैसे बनती है सर? 1956 में या 2013 में अगर हम रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, इट्स मीन हम क्या बन गए? कंपनी बन गए। इट्स मीन हम क्या बन गए बच्चे? कंपनी बन गए। जैसे आपसे कोई पूछे कि आप सीए के स्टूडेंट हैं, हैं? आप सीए के स्टूडेंट हैं? अभी अभी नहीं हैं आप, आप सिर्फ सीए की पढ़ाई कर रहे हैं। सीए के स्टूडेंट आप कब होंगे जानते हैं? जब आप फाउंडेशन क्लियर कर लेंगे, तब आपके पास एक वैलिड प्रूफ हो जाएगा कि हाँ सर हमने सीए का पेपर दिया है और हम क्या हो चुके हैं, पास हो चुके हैं, यानी हमारा एक लेवल क्या हो चुका है, क्लियर हो चुका है। तो यानी जब तक आप रजिस्ट्रेशन नहीं कराते हैं तब तक आप क्या नहीं कहलाएँगे, स्टूडेंट नहीं कहलाएँगे। ठीक है, रजिस्ट्रेशन करा लिया, it's mean you are a student of the ICAI. तो ठीक उसी प्रकार से अगर ऑर्गेनाइजेशन 2013 कंपनी एक्ट 2013 या कंपनी एक्ट 1956 में अपने आप को क्या करा ली हो बेटा, रजिस्टर्ड करा ली हो या बी स्टेट फॉर्म में रजिस्टर्ड करा ली हो, तो सीधी सी बात है वो ऑर्गेनाइजेशन आपकी क्या कहलाएगी, कंपनी कहलाएगी। बात क्लियर हो गई बच्चे? कोई समस्या इसमें, कोई दिक्कत तो नहीं? चलें आगे हम। चलिए बहुत सुंदर। अब इसी बात पे हम एक पॉइंट आपको पढ़ाते हैं, देखिए क्या लिखा है। क्या लिखा है, कहता है द कंपनी एक्ट 2013 was an enacted to the consolidated and amend the law relating to the company. The Company Act 2013 was preceded by the Company Act 1956. ये लाइन क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? भाई 2013 से पहले 2013 वाला ये जो लॉ बना है ये किसके बेस पे बना है? 1956 के बेस पे ही तो बना है, सही है कि नहीं है? अगर कोई ये कहे कि सर हम 2013 ही पढ़ेंगे, मैं आपको बताऊं मैं बड़ा खुदकिस्मत हूं। क्यों सर? क्योंकि मैंने 1956 भी पढ़ा है। जब मैं 2013 में सीपीटी दे रहा था तो 2013 नहीं 2012 में, तो 2012 में 1956 ही चल रहा था, हम लोगों को 1956 पढ़ाया गया था, ठीक है, 2012 में। और फिर उसके बाद कुछ सालों के बाद जब हम किस में आए, आपका आईपीसीसी में आए, हम लोग तो आईपीसीसी करके आए हैं, ठीक है, आप लोग तो सीए इंटर करेंगे, हम आईपीसीसी करके आए थे, तो वहां पे हमें 1956 नहीं बल्कि क्या पढ़ा दिया गया था, 2013 पढ़ा दिया गया था। कुछ डिफरेंस नहीं है, बस 15-20 प्रोविजन आपके क्या हुए थे, चेंज हुए थे। जो अननेसेसरी प्रोविजन थे उनको हटा दिया गया था, जो आज के हिसाब से प्रोविजन है उनको क्या कर दिया गया था, ऐड कर दिया गया था।
बात क्लियर हो गई बेटा? चलिए फिर ये पॉइंट समझ में आ गया आप लोगों को। फिर उसके बाद अब हम बात करते हैं अपने अप्लीकेबिलिटी की बात करते हैं, यानी किस ऑर्गेनाइजेशन में क्या-क्या अप्लीकेबल होगा या कौन-कौन से ऐसे ऑर्गेनाइजेशन हैं जहां पे हमारे सेपरेट लॉ लगते हैं। जहां पे हमारे क्या लगते हैं? सेपरेट लॉ लगते हैं। सेपरेट लॉ का मतलब इनके लिए इनका खुद का एक्ट है, इनके लिए इनका खुद का क्या है बच्चे? एक्ट है। जैसे अगर हम बात करें इंश्योरेंस कंपनी की, अगर हम बात करें किसकी? इंश्योरेंस कंपनी की, तो इंश्योरेंस कंपनी का अपना खुद का एक्ट है जिसे हम कहेंगे इंश्योरेंस एक्ट 1938 कहेंगे। क्या कहेंगे बेटा? इंश्योरेंस एक्ट 1938 कहेंगे, या जिसे हम आईआरडीए एक्ट 1999 कहेंगे। ठीक है बेटा। तो इंश्योरेंस कंपनी, देखो नाम अब, अब कहोगे कि सर इंश्योरेंस कंपनी, तो क्या इंश्योरेंस कंपनी भी 2013 में रजिस्टर्ड हुई होगी या 1956 में रजिस्टर्ड हुई होगी? देखिए कुछ ऐसी कंपनियां होती हैं, जैसे अगर हम बात करें आपके आईसीएआई की बात करें, तो अगर आपको याद हो तो कल मैंने आपको इनके रजिस्ट्रेशन की डेट बताई थी, आपकी इनके एक्ट, स्पेशल एक्ट की डेट बताई थी, और ये भी बताया था कि इनका एक सेपरेट क्या है आपका एक्ट है। याद है किसी को? नहीं याद है? कौन सा साल था आईसीएआई का स्पेशल एक्ट कब आया था? 1949 में। 1 जून को हम लोग अपना सीए डे मनाते हैं। 1 जून को हम लोग क्या मनाते हैं? सीए डे मनाते हैं। जैसे जयंती होती है ना, होली होती है, दिवाली होती है, फलाने होता है, धमाके होता है, उसी तरीके से 1 जून को हम लोग क्या मनाते हैं? अपना सीए डे मनाते हैं। बात क्लियर हो गई बच्चे? तो अब देखिए, देखिए इंश्योरेंस के आगे क्या लिखा है? कंपनी। तो कंफ्यूज मत होइएगा कि ये 1956 में रजिस्टर्ड है। क्यों? क्योंकि इसका सेपरेट लॉ है बेटा, और वो सेपरेट लॉ क्या है आपका? इंश्योरेंस एक्ट 1938 या फिर आईआरडीए एक्ट 1999। बात क्लियर हो गई। ठीक उसी प्रकार जब हम क्या शब्द इस्तेमाल करेंगे बेटा, दूसरा कौन सा है आपका? बैंकिंग कंपनी। देखिए नाम भी आ गया बैंकिंग, और उसके बाद फिर क्या आ गया आपका? कंपनी आ गया। तो बैंकिंग कंपनी का खुद का अपना सेपरेट एक्ट है जिसे हम कहेंगे बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट उन्नीस सौ उनचास, बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 बेटा। बात क्लियर हो रही है? यानी इंश्योरेंस एक्ट के साथ साथ बैंकिंग का भी अपना सेपरेट क्या है बेटा? एक्ट है। तो अब आपके मन में एक सवाल आ रहा होगा कि सर एक बात बताइए, मान लीजिए कोई बैंक है, वो किस लॉ को फॉलो करेगा? कंपनी को फॉलो करेगा, कंपनी एक्ट को फॉलो करेगा, या अपना सेपरेट लॉ फॉलो करेगा? तो एक बात बताओ यार, एक सवाल है मेरा आपसे। जैसे मान लीजिए आप ट्रेन में जा रहे हैं, ठीक है, आपको ट्रेन से जाना है, एक होता है रिजर्वेशन कराना, एक होता है जर्नल कराना, ठीक है।
एक होता है रिजर्वेशन वाली टिकट और एक होती है कौन सी आपकी, जर्नल वाली टिकट। अब मान लो अगर आपने रिजर्वेशन करा रखा है तो आप जर्नल वाले डब्बे में जाएंगे या रिजर्वेशन वाले में जाएंगे? ऑब्वियसली सर रिजर्वेशन वाले में जाएंगे। यानी जब आपका खुद का सेपरेट लॉ बन गया है, खुद का क्या बन गया है, सेपरेट लॉ बन गया है, तो भैया दूसरे लॉ से क्या मतलब है यार? भाई बैंकिंग रेगुलेशन, बैंकिंग कंपनी क्या कंपनी एक्ट के लॉ को फॉलो करेगी? वो कहेगी अरे मालिक मेरा खुद का लॉ है। इंश्योरेंस कंपनी कहेगी मेरा खुद का लॉ है, तो मैं अपने वाले को फॉलो करूं कि तुम्हारे वाले को फॉलो करूं? आंसर है कि सर आप अपने वाले को क्या करिए, फॉलो करिए। बात क्लियर हो गई बेटा? तो, अ, इंश्योरेंस कंपनी के बाद अगला पॉइंट क्या था आपका, बैंकिंग कंपनी। तीसरा है बेटा आपका supply of the electricity company, supply of the electricity company. जैसे ये जो बिजली विभाग वाले होते हैं, अपने उत्तर प्रदेश में क्या चलता है, उत्तर प्रदेश माध्यमिक विद्युत वाला चलता है ना, विद्युत माध्यमिक ऐसे कुछ करके है, ठीक है। तो जो जितनी भी बिजली वाली कंपनियां हैं, इलेक्ट्रिसिटी कंपनियां हैं, उनका भी अपना खुद का क्या है बेटा, सेपरेट एक्ट है, जिसे हम कहेंगे आपका इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2013। लेकिन इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2013 से पहले जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी कंपनियां होती थीं, जित-, माफ करिएगा 2003, जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी कंपनियां होती थी वो सब अपने आप को रजिस्टर्ड कराती थी। कहाँ? कंपनी एक्ट में रजिस्टर्ड कराती थी। कहाँ रजिस्टर्ड कराती थी? कंपनी एक्ट। ऐसा मत सोचिएगा कि 2003 से पहले बिजली कंपनियां ही नहीं थी। थी भैया, बस ये है कि वो अपने आप को कहाँ रजिस्टर्ड करा देती थी, 1956 में करा देती थी। लेकिन 2003 में जब इनका सेपरेट एक्ट आ गया, 2003 में जब इनका क्या आ गया बेटा, सेपरेट एक्ट आ गया, तो वो सारी कंपनियां अब कहां पे चली गई होंगी, किसका प्रोविजन फॉलो करेंगी? 2003 अपना खुद का सेपरेट एक्ट क्या करेंगी, फॉलो करेंगी। बात क्लियर हो गई। फिर उसके बाद अगर कोई अन्य कंपनी है, अगर कोई आपकी क्या है, अन्य कंपनी है। अब अन्य कंपनी का मतलब क्या है, जैसे कोई भी, जैसे जिनके लिए सेपरेट लॉ बना दिया जाए, जिनके लिए क्या बना दिया जाए, सेपरेट लॉ बना दिया जाए, तो सेपरेट लॉ अगर बना दिया जा रहा है तो सीधी सी बात है वो इस सेपरेट लॉ को क्या करेंगी, फॉलो करेंगी। वो इस सेपरेट लॉ को क्या करेंगी बेटा, फॉलो करेंगी। बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? यानी इंश्योरेंस कंपनी की अगर हम बात करें तो इंश्योरेंस कंपनी इंश्योरेंस एक्ट 1938 को फॉलो करता है। बैंकिंग कंपनी की बात करें तो banking act, banking regulation act 1949 को फॉलो करता है। अगर हम इलेक्ट्रिसिटी की बात करें तो इलेक्ट्रिसिटी कंपनियां जितनी भी होती हैं वो इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 को फॉलो करती हैं, या कोई जो स्पेशल एक्ट अगर बना दिया जाए तो वो अपने स्पेशल एक्ट को क्या करेंगी, फॉलो करेंगी। बात बताओ क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? इतनी पॉइंट क्लियर हो गई। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं जो हमने पढ़ लिया था, समझ लिया था, जिसे हम कहते थे मीनिंग ऑफ द कंपनी।
तो जब देखो, जब आप मीनिंग ऑफ कंपनी की बात करते हो तो यहाँ पे दो लोगों ने अपनी अपनी डेफिनेशन दी है। दो लोगों ने अपनी अपनी क्या दी है बेटा, डेफिनेशन दी है। एक तो जस्टिस मार्शल ने अपनी डेफिनेशन को रखा है और दूसरा प्रोफेसर हैने ने अपनी डेफिनेशन को क्या किया है बेटा, रखा है। दोनों लोगों की डेफिनेशन को हम पढ़ेंगे और दोनों लोगों की डेफिनेशन पढ़ने के बाद मैं आपको बेस्ट सुटेबल डेफिनेशन बताऊंगा। और बेस्ट सुटेबल डेफिनेशन इसलिए बताऊंगा क्योंकि उस डेफिनेशन को पढ़ने के बाद, उस डेफिनेशन को पढ़ने के बाद आपको कंपनी के फीचर भी ऑटोमेटिक क्या हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे बेटे, फीचर भी आपके क्या हो जाएंगे, क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम बात करते हैं मार्शल की, justice Marshall, chief justice Marshall. ठीक है, चीफ जस्टिस, जस्टिस क्या होता है बेटा, बड़े वाले जज हैं ये, बड़े वाले क्या हैं। अच्छा एक बात बताओ, हमारे देश में कितने कोर्ट होते हैं पता है? लॉ पढ़ रहे हो ना सारे, बताओ जरा। एक तो जो आपके स्थानीय अदालत होती है जिसे हम डिस्ट्रिक्ट कोर्ट कहते हैं, स्थानीय अदालत वाले। हाई कोर्ट के ऊपर क्या आता है आपका, अरे सॉरी माफ़ करिएगा, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के ऊपर आपका क्या आता है, हाई कोर्ट आता है। हाई कोर्ट के बाद ऊपर क्या आता है आपके, सुप्रीम कोर्ट, है ना, यही तो होता है कहानी। ठीक है, अच्छा अगर कोर्ट के मामले में अगर मैं गलत हूँ तो मुझे करेक्ट कर दीजिएगा, लेकिन जहाँ तक मुझे जानकारी है शायद तीन ही कोर्ट होता है ना। चलो आगे देखते हैं, आ, बात करते हैं प्रोफेसर, माफ़ करिएगा, बात करते हैं चीफ जस्टिस मार्शल के द्वारा दी गई कंपनी की डेफिनेशन को। ठीक है बेटा, इन्होंने कहा क्या, इन्होंने कहा कि a corporation, a corporation is an artificial beings, invisible, intangible, existing only in competition of law, being a mere creation of law, it impose only those property which the charter of its creation confer upon its either expressly or accidentally to it very existence. मतलब क्या है, मार्शल के अनुसार जो कॉरपोरेशन है, कॉरपोरेशन मतलब कंपनी, कॉरपोरेशन मतलब कंपनी, या जब मैं कहूं corporate तो corporate का मतलब भी आप क्या समझिएगा, कंपनी। कॉरपोरेशन हो या कंपनी, कॉरपोरेशन हो या corporate हो, तो वो आपके लिए क्या मतलब होगा, आपका कंपनी का ही मतलब होगा। तो मार्शल ने कहा कि जो आपका कॉरपोरेशन है वो आर्टिफिशियल बीइंग्स है।
आर्टिफिशियल बींग्स मतलब जैसे हम और अपनी अगर हम बात करें तो ज़रा एक बात बताइए, हमको और आपको किसने बनाया? अब आप कहोगे कि सर हमको आपको बनाने वाले भगवान हैं। हैं? हमको आपको बनाने वाले क्या हैं? भगवान हैं। हम लोग कहते हैं कि हमको आपको ब्रह्मा ने बनाया, मुस्लिम कहते हैं कि उनको अल्लाह ने बनाया, क्रिश्चियन कहते हैं कि उनको किसी और ने बनाया, कोई अन्य कम्युनिटी कहती है कि उनको किसी और ने बनाया, लेकिन ओवरऑल सब क्या है? एक ही तो है। हमको बनाने वाले ऊपर वाले, इसलिए हम बन गए इंसान। और इंसान के द्वारा बनाने वाले, मतलब इंसानों ने भी तो कुछ बनाया ना, तो जो इंसानों के द्वारा बना दिया जाए वो आपका नेचुरल नहीं होता, बल्कि क्या होता है? आर्टिफिशियल होता है। जैसे जो फूल होता है, फूल, फूल देखे हो ना, गुलाब का फूल, एक तो पेड़ से निकलता है, एक प्लास्टिक का होता है। तो लोग क्या कहते हैं, अरे भैया ये तो आर्टिफिशियल है, इसमें कहाँ महक आएगी। लेकिन जो नेचुरल रहता है उसमें महक रहती है कि नहीं रहती है? नेचुरल में एक टाइम ऑफ एक्सपायरी भी रहती है, एक टाइम के बाद वो खराब भी हो जाएगा। लेकिन आर्टिफिशियल में कभी भी एक्सपायरी नहीं होती, गंदा हो रहा रगड़ के धो दो साफ हो जाएगा, है? यही तो होता है। तो जो कंपनी होती है बेटा वो क्या होती है आपकी? आर्टिफिशियल बींग्स होती है। मतलब इंसान तो है लेकिन कौन सा इंसान है? आर्टिफिशियल इंसान है। क्योंकि आर्टिफिशियल इंसान होने का मतलब यह है कि such beings is created by law. ये जो बींग्स है, बींग्स मतलब ये जो ह्यूमंस है या इंसान है, ये क्रिएट किया गया है किसके द्वारा? द्वारा लॉ के द्वारा क्रिएट किया गया है। इसी वजह से इसको क्या बोला गया है? आर्टिफिशियल बोला गया है। और शब्द फिर क्या लिखा है? इनविजिबल। इनविजिबल का मतलब बेटा जो ना दिखाई दे। इनविजिबल का मतलब क्या होता है? जो ना दिखाई दे। इनटेंजिबल का मतलब सर जिसको ना तो हम क्या कर सके, टच कर सके, ना तो हम जिसको देख सके, ना जिसको हम क्या कर सके बेटा, टच कर सके, जो सिर्फ एग्जिस्ट है, जिसकी एग्जिस्टिंग सिर्फ किसकी वजह से है? लॉ के द्वारा है। जिसकी एग्जिस्टिंग किसकी वजह से है? लॉ के द्वारा। यानी अगर लॉ नहीं होता तो इसकी एग्जिस्टिंग नहीं होती, अगर लॉ नहीं होता तो इसकी एग्जिस्टिंग भी नहीं होती। लॉ है तो एग्जिस्ट है। जैसे इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड का अपना लॉ है, इंश्योरेंस कंपनी का अपना लॉ है, बैंकिंग कंपनी का अपना लॉ है, आईसीएआई का अपना क्या है? लॉ है। अन्य कंपनियों के लिए, जनरल कंपनियों के लिए कंपनी एक्ट 2013 है। यानी अगर ये नहीं होता तो इसका क्रिएशन ही नहीं होता। बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? बात क्लियर हो गई। तो यानी मार्शल के अनुसार कंपनी वो ऑर्गेनाइजेशन है, वो संगठन है जो कि लॉ की प्रेजेंस में, लॉ की एग्जिस्टेंस में ही क्रिएट किया जाता है। ना तो दिखाई देता है।
ना ही हम उसे क्या कर सकते हैं, टच कर सकते हैं। आगे क्या लिखा है, being a mere creation of the law, यानी लॉ के द्वारा ही ये बना है। आगे, it impose only those property which the chartered of creation confirm upon either the expressly or incidentally to its to its very existence. यानी कहने का मतलब ये है कि जो कंपनी, जैसे एक बात बताइए बेटा, ध्यान से समझेंगे कि जैसे मान लीजिए हम हैं, तो हमने अपने नाम पे तो जमीन खरीदी, हमने क्या किया, अपने नाम से क्या खरीदा, जमीन किया खरीदा, तो हम उस जमीन के क्या बन गए, मालिक बन गए। हम उस जमीन के क्या बन गए, मालिक। ठीक उसी प्रकार अगर कंपनी, क्योंकि ये भी तो एक इनविजिबल पर्सन है, ये भी क्या है, एक इनविजिबल पर्सन है, अगर वो भी अपने नाम से अगर कोई जमीन खरीद रही है तो वो भी उसकी क्या बन जाएगी, मालिक बन जाएगी। यानी जो कंपनी होती है, भले वो इनविजिबल हो, भले वो अनटचेबल हो, भले वो लॉ के द्वारा क्रिएट की गई हो, लेकिन जो प्रॉपर्टी बाइंग की बात करेंगे हम, वो अपने नाम से ही प्रॉपर्टी खरीदेगी, अपने नाम से ही प्रॉपर्टी को क्या करेगी, बेचेगी। साथ ही साथ जो कुछ काम करना है कंपनी को, वो सिर्फ अपने नाम से करेगी। जो कुछ काम करना है, मतलब कॉन्ट्रैक्ट को लेना, कॉन्ट्रैक्ट को देना, एम्प्लॉय को हायर करना, एम्प्लॉय को निकालना, सैलरी देना, सब अपने नाम से करेगी। बस अंतर क्या है कि वो स्वयं नहीं करेगी, बल्कि अपने अंदर जो कर्मचारी काम कर रहे हैं उनके द्वारा वो काम को क्या कराएगी, पूरा कराएगी। जैसे आप रिलायंस में काम कर रहे हो, तो जरा बताओ मुझे, रिलायंस क्या कोई इंसान है या आर्टिफिशियल पर्सन है? आर्टिफिशियल पर्सन है ना, जो कि किसके द्वारा क्रिएट किया गया है, लॉ के द्वारा। अगर लॉ ही नहीं होता तो क्या रिलायंस होती? आंसर है नहीं। तो रिलायंस जो जमीन वमीन खरीद रही है वो किसके नाम से खरीद रही है? मुकेश अंबानी के नाम से खरीद रही है या अपने नाम से खरीद रही है? बात क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? तो चीफ जस्टिस मार्शल की डेफिनेशन क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई बेटा? अब हैने की बात करते हैं। हैने की जो डेफिनेशन है वो बड़ी ही सुटेबल है। कारण क्या है कि इनकी डेफिनेशन में फीचर ऑफ कंपनी भी एक्सप्लेन किया गया है। इनकी डेफिनेशन में किसको एक्सप्लेन किया गया है? फीचर ऑफ कंपनी को भी एक्सप्लेन किया गया है। देखिए जरा, हैने ने कहा कि company is a incorporated association. शब्द क्या लिखा है बेटा, ये पढ़िए क्या लिखा है, इनकॉर्पोरेटेड। इनकॉर्पोरेटेड का मतलब होता है रजिस्टर्ड।
इनकॉर्पोरेटेड का मतलब क्या होता है आपका? रजिस्टर्ड। यानी जो कंपनी होती है वो एक रजिस्टर्ड एसोसिएशन होता है। क्या होता है बेटा आपका? रजिस्टर्ड एसोसिएशन। अब एसोसिएशन का तो मतलब जान ही गए हो ना, collection of the person. Association का मतलब क्या होता है आपका? Collection of the person. तो कंपनी जो है बेटा वो रजिस्टर्ड क्या है? एसोसिएशन है, which is an artificial person. Which is an artificial person means जो क्रिएट किया गया है, देखेंगे तो हैने ने क्या कहा कि company is a incorporated association which as, uh, which is an artificial person. यानी आर्टिफिशियल पर्सन मतलब ये क्रिएट किसके द्वारा किया गया है आपका? लॉ के द्वारा क्रिएट किया गया है। आगे लिखा भी है क्रिएशन बाय द लॉ। आगे शब्द लिखा है having the separate entity. Having the separate entity, ये सेपरेट एंटिटी क्या होती है सर? सेपरेट एंटिटी का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझो। सेपरेट एंटिटी का मतलब ये होता है कि ये हो गए कंपनी के मालिक। जैसे समझो ध्यान से, हम जब बात करते हैं सोल प्रोप्राइटरशिप की, हम जब बात करते हैं पार्टनरशिप की, या जो हम बात करते हैं किसकी बेटा, कंपनी की, यहां पे आपको दो चीजें समझनी है। एक आपको बिजनेसमैन समझना है और दूसरा आपको क्या समझना है, बिजनेस समझना है। अच्छा, बिजनेसमैन क्या होता है सर? अरे सर बिजनेसमैन जिनको हम प्यार से क्या कहते हैं, मालिक या ओनर कहते हैं। और बिजनेस जिसे हम क्या कहते हैं आपका, भाई सीधी सी बात है, बिजनेस क्या होता है सर, जहां पे आपकी बिजनेस commerce की एक्टिविटी डन की जाती है। commerce की एक्टिविटी मतलब सर वो प्लेस जहां पे हम गुड्स सेलिंग, गुड्स बाइंग जैसी एक्टिविटी को क्या करते हैं, परफॉर्म करते हैं, वही आपकी क्या कहलाती है, बिजनेस कहलाती है। सही है, ध्यान से समझो। जब हम सोल प्रोप्राइटरशिप की बात करते हैं, जब हम किसकी बात करते हैं बेटा, सोल प्रोप्राइटरशिप की, तो सोल प्रोप्राइटरशिप में जो बिजनेस होता है या जो बिजनेसमैन होते हैं वो दोनों एक ही होते हैं। बिजनेस एंड बिजनेसमैन दोनों क्या होते हैं, एक ही होते हैं। क्यों? क्योंकि सोल प्रोप्राइटरशिप में मैक्सिमम और मिनिमम कितने लोग होंगे, एक ना। मैक्सिमम और मिनिमम लोग कितने होंगे आपके, एक।
वही व्यक्ति बिजनेस को चलाएगा, वही व्यक्ति बिजनेस का एम्प्लॉय है, वही व्यक्ति बिजनेस का क्या है, आपका सर्वेंट है। यानी यहां पर सेपरेट का कोई भी कॉन्सेप्ट लागू नहीं होता। सेपरेट मतलब अलग-अलग होता है। सेपरेट मतलब क्या होता है? अलग-अलग होता है। पार्टनरशिप की बात करेंगे तो यहां पे जो ओनर होते हैं, यानी जिन्हें आप क्या कहते हो, पार्टनर कहते हो, इन्हें जो क्या कहते हो आप, पार्टनर कहते हो। जैसे दो लोग हैं कम से कम, कितने लोग हैं बेटा? दो लोग हैं कम से कम, तो यही दो लोग मिलकर बिजनेस को चलाएंगे। और अगर बिजनेस में कोई डिफॉल्ट हुआ, अगर बिजनेस में कोई क्या हुआ बेटा, डिफॉल्ट हुआ, या कोई भी चोरी चकारी अपराध हुआ, या किसी वजह से बिजनेस को लॉस हुआ, तो उसकी भरपाई कौन करेंगे? यही दो लोग करेंगे। यही दो लोग क्या करेंगे? उस भरपाई, उस लॉस की क्या करेंगे? भरपाई करेंगे। मतलब यहां पर भी पार्टनर का मतलब पार्टनरशिप, पार्टनर का मतलब क्या आपका? पार्टनरशिप। मतलब ध्यान से समझो, जब हम यहां पर किसी एक व्यक्ति की बात करेंगे, ध्यान से समझना, जब हम किसी क्या करेंगे, किसी एक व्यक्ति की बात करेंगे तो उसे हम नाम देंगे पार्टनर। उसे नाम क्या देंगे हम? पार्टनर। और जहां पर हम सारे पार्टनर की बात करेंगे, जहां पे हम सारे पार्टनर की बात करेंगे, उसे हम नाम देंगे बेटा पार्टनरशिप फर्म का नाम देंगे। क्या नाम देंगे आपका? पार्टनरशिप फर्म का नाम देंगे। इसी वजह से यहां पे भी सेपरेट का कॉन्सेप्ट लागू नहीं होता, यहां पे भी सेपरेट का कॉन्सेप्ट लागू नहीं होता। लेकिन जैसे ही आप कंपनी की बात करते हो तो कंपनी के जो ओनर होते हैं वो पता नहीं कहां कहां के होते हैं। जैसे भाई आप आजकल देखो, जिसको देखो वही शेयर खरीद रहा है। आप सुल्तानपुर में बैठे हैं, अपने ऑफिस कोचिंग में बैठे हैं, बैठ के किसी कंपनी का क्या खरीद लिए, शेयर खरीद लिए, तो क्या आप जाके उस कंपनी में काम करने लगेंगे? क्या उस कंपनी में जाके काम करने लगेंगे? आप नहीं काम करेंगे, बल्कि वहां पे कौन काम करेगा? बीओडी काम करेगा। बीओडी मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। बीओडी मतलब कौन है आपका? बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। और ओनर यहां पे क्या रहेंगे बेटा? सेपरेट रहेंगे। तो इसी वजह से जो कंपनी में सेपरेट एग्जिस्टेंस देखा जाता है, क्या देखा जाता है आपका? सेपरेट एग्जिस्टेंस देखा जाता है, यानी owner and ownership both are a different. शब्द क्या लिखा है? Owner and ownership Owner and ownership both are different. जैसे बेटा एक बात बताइए, मैं कंपनी में मैंने पैसा लगाया, मैंने कंपनी में क्या लगाया? पैसा लगाया। अब कंपनी ने मेरे पैसे से कोई एसेट्स खरीदी, कंपनी ने मेरे ही पैसे से कोई क्या खरीदी, सोच के बताओ वो एसेट्स किसके नाम से खरीदेगी, अपने नाम से या मेरे नाम से? पैसा तो मैंने लगाया ना, लेकिन कंपनी किसके नाम से खरीदेगी? अपने नाम से खरीदेगी। कंपनी किसके नाम से एसेट्स को बेचेगी? अपने नाम से बेचेगी। इसी वजह से यहां पर सेपरेट एग्जिस्टेंस का कॉन्सेप्ट क्या होता है बेटा, लागू होता है। बात समझ में आ गई कि नहीं आ गई? सेपरेट एग्जिस्टेंस का कॉन्सेप्ट क्या होता है, लागू होता है। तो देखिए आपने डेफिनेशन क्या पढ़ी थी, आपने डेफिनेशन पढ़ी थी हैने की कि created by law having the separate entity, यानी डिफरेंट डिफरेंट सिचुएशन, यानी different of owner and ownership, owner and ownership. बात क्लियर हो गई कि नहीं हो गई? With a perpetual cessation, with a perpetual cessation. Sir ये परपेचुअल क्या होता है, आइए एग्जांपल से समझते हैं। बेटा एक बात बताइए, मान लीजिए मेरी एक कंपनी है, ठीक है, मेरी एक क्या है, कंपनी है जिसका नाम है एजी लिमिटेड, ठीक है, नाम क्या है, एजी लिमिटेड, यानी अकाउंटिंग गुरु लिमिटेड, ठीक है। अब मैंने ये कंपनी बना दी, किसके अंडर बना दी सर? कंपनी एक्ट 2013 के अंदर में अंदर बना दी मैंने, और कंपनी में लगभग 5000 वर्कर काम कर रहे हैं। कितने वर्कर काम कर रहे हैं? 5000। और कम से कम हमारी कंपनी में लगभग 10,000 मेंबर भी जुड़ गए। 10,000 क्या जुड़ गए? मेंबर। ये जितने भी बिंदु दिखे समझ लेना मेंबर हैं। सर ये तो गोला गोला बना रहे हो, अरे ठीक है समझ लो मेंबर हैं। कितने मेंबर हैं? 10,000 मेंबर हैं। बताओ ना कितने हैं? 10,000। अच्छा एक बात बताओ, मान लीजिए 10,000 में से 5,000 मेंबर कंपनी छोड़कर चले गए। कौन चले गए? मेंबर। मेंबर मतलब ओनर। क्या कंपनी चलेगी या बंद हो जाएगी? कंपनी चलेगी या बंद हो जाएगी? चलेगी सर। मान लो 5000 मेंबर और जुड़ गए, कंपनी चलेगी कि बंद हो जाएगी? चलेगी ना। मान लो दस हजार, दस नहीं, पाँच, नौ हजार मेंबर चले गए, चलेगी कि बंद हो जाएगी? अब दस हजार में से नौ हजार मेंबर चले गए, सिर्फ एक हजार बचे हैं। कंपनी चलेगी कि बंद हो जाएगी? कितने लोग कह रहे हैं चलेगी? देखो संशय में आ गए भैया। चलेगी, अभी भी चलेगी, अभी भी चलेगी। क्यों? ध्यान से समझना, इसलिए चलेगी कि जो कंपनी का क्रिएशन होता है बेटा, या जो कंपनी का डिसोल्यूशन होता है, क्या होता है? कंपनी का जो क्रिएशन होता है या कंपनी का जो डिसोल्यूशन होता है वो किसके द्वारा होता है? लॉ के द्वारा। मेंबर के आने और मेंबर के जाने से कंपनी के स्वास्थ्य पे कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता। कंपनी इमोशनलेस होती है। अब आप कहोगे सर कंपनी इमोशनलेस होती है, काहे? अभी हम आपको एक बात बताते हैं। एक बार हम ऐसे ही आ रहे थे, मेट्रो से आ रहे थे दिल्ली में, तो हमने एक व्यक्ति को देखा, बहुत फूट फूट के रो रहा था लड़का। इतना रो रहा था कि मतलब समझ लो कि उसके साथ जैसे लग रहा था कि दुनिया उजड़ गई है। देखा नहीं गया मेरे से, मैं गया, मैंने कहा भैया घर में सब ठीक है? मैंने कहा भैया घर में सब ठीक है भाई। पहला तो सवाल यही उठता है कि घर में सब ठीक है, मम्मी पापा सब ठीक हैं? हाँ सब ठीक है। मैंने कहा लो पानी वानी पियो, पानी वानी पिलाया। कुछ देर शांत था, फिर भी रोने लगा। मैंने कहा अच्छा भैया भैया सब ठीक है? मैंने पूरी रिश्तेदारी पूछ डाली मैंने। मैंने कहा ठीक हो? हाँ सब ठीक है। मैंने कहा अच्छा रिजल्ट भी नहीं आया था, क्योंकि लक्ष्मी नगर में आप जाओगे तो वहाँ पे पूरा सीए की ही कोचिंग चलती है, और लक्ष्मी नगर मेट्रो स्टेशन पे वो बंदा बैठा था। मैंने कहा भैया रिजल्ट विजल्ट कुछ ख़राब हो गया क्या? कह रहा नहीं भाई कुछ नहीं हुआ। तो मैंने कहा यार एक बात बताओ, तुम्हारे घर पे सब ठीक है, तुम्हारे रिश्तेदारी में सब ठीक है, तुम्हारी फाइनेंशियल पोजीशन भी अच्छी लग रही है, अच्छे खासे पहने वाले लग रहे हो, मोबाइल वोबाइल लेकर घूम रहे हो, कोई रिजल्ट भी नहीं आया है, तो रो काहे रहे हो? फिर रोते रोते उसने कहा कि मेरी जो पाँच साल का रिलेशन था वो टूट गया। मैंने कहा है? मैं दो मिनट के लिए शांत हो गया। मैंने कहा हाँ पाँच साल का रिलेशन था टूट गया। मैंने कहा अच्छा, फिर रो भाई क्या कर सकते हैं, फिर रो। तो कहने का मतलब है कि हम ह्यूमंस के अंदर इमोशन होता है, लेकिन कंपनी के अंदर इमोशन नहीं है। क्यों? क्योंकि वो आर्टिफिशियल है भाई। तो मेंबर के आने और मेंबर के जाने से क्या कोई प्रभाव पड़ेगा? नहीं। जैसे गांव में आप जाओ कभी, जैसे मम्मी वम्मी जब गांव में जाती हैं कभी, मैंने देखा है जनरली, तो मान लीजिए मम्मी अब मेरे अप, अपने मैके पे गई, मतलब नानी के घर गई, चार दिन पांच दिन रुकी, जब वो आने लगती हैं तो मम्मी और नानी दोनों मिलकर एक दूसरे को गले लगती हैं और फिर रोने लगती हैं। वही हाल मम्मी और मामी का होता है, मिलती हैं, गले लगती हैं, रोने लगती हैं।
क्यों? क्योंकि उनके अंदर क्या है? इमोशन है, आने जाने की वजह से डिस्टर्ब होता है। लेकिन कंपनी के अंदर ऐसा कोई इमोशन नहीं होता है, इसी वजह से हम इसे क्या कहते हैं? परपेचुअल सेसेशन कहते हैं। मेंबर्स के आने और मेंबर्स के जाने से कोई भी प्रभाव नहीं पड़ेगा, जैसे कंपनी है वैसे वैसे वो रहेगी। बात क्लियर हो गई बेटा? यहां पे आप क्या लिखेंगे? मेंबर के आने और मेंबर के जाने। समझ में आ गया कि नहीं आ गया? क्या कंपनी पे कोई स्वास्थ्य पे प्रभाव पड़ेगा? आंसर है नो इफेक्ट, नो इफेक्ट। बात क्लियर? उसके बाद अगला पॉइंट है आपका कॉमन सील। बेटा कॉमन सील को हम लोग सिग्नेचर कहते हैं। क्या कहते हैं आपका? सिग्नेचर कहते हैं। जैसे मैंने कहा कि जो कंपनी होती है बेटा वो अपने नाम से ही कॉन्ट्रैक्ट उठाती है, अपने नाम से ही कॉन्ट्रैक्ट देती है, अपने नाम से ही एसेट्स खरीदती है, अपने नाम से एसेट्स बेचती है। तो जो डीड होगी या जो एग्रीमेंट होगा उस एग्रीमेंट पे सिग्नेचर भी किसका होगा? कंपनी का ही तो होगा। अब आपके दिमाग में एक सवाल उठेगा कि सर एक बात बताइए, अगर कंपनी का है तो कंपनी तो खुद तो इंसान है नहीं, इनविजिबल है, वो क्या आके प्रकट होकर साइन करके चली जाएगी? आंसर है नहीं, वो नहीं आएगी, बल्कि उसका कोई रिप्रेजेंटेटिव आएगा। उसका कोई क्या आएगा? रिप्रेजेंटेटिव। और रिप्रेजेंटेटिव मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर। रिप्रेजेंटेटिव मतलब क्या आपका? Board of director. वो आएगा, साइन करेगा कंपनी के बिहाफ पर। किसके बिहाफ पे आपका? कंपनी के बिहाफ पर। बात क्लियर हो गई बेटा? ये डेफिनेशन क्लियर हो गई कि नहीं क्लियर हो गई? तो हैने की डेफिनेशन आपको क्या करनी है, याद रखनी है। Company is a incorporated association which in an artificial person created by law having the separate entity with the perpetual succession and a common seal. बात क्लियर हो गई? तो आज इंट्रोडक्शन की क्लास थी, कंपनी के इंट्रोडक्शन की क्लास थी, तो आज सिर्फ इतना ही। कल की क्लास में जब हम मिलेंगे तो बहुत सारी बातें करेंगे, फीचर को समझेंगे, टाइप को समझेंगे, नेचर को समझेंगे, कई सारी चीजें हैं अभी जो हमें कंपनी एक्ट 2013 में पढ़नी है। तो फिलहाल आज के लिए आज की क्लास यहीं पे क्या करते हैं हम समाप्त करते हैं। क्लास कैसी लगी बेटा इसके बारे में आप जरूर अपना राय दीजिए, जरूर फीडबैक दीजिए और जुड़े रहिए अकाउंटिंग गुरु के साथ। आठ बज के पंद्रह मिनट से हम लाइव क्लास आपको प्रोवाइड करेंगे। आठ बज के पंद्रह मिनट से हम आपको क्या प्रोवाइड करेंगे? लाइव क्लास आपको प्रोवाइड करेंगे, ठीक है, आपके अकाउंटिंग गुरु चैनल पे। हमसे जुड़ने के लिए हमारे नीचे दिए गए नंबर पे हमें व्हाट्सएप करें, कॉल करें, ठीक है। बाकी आप सभी अपना ख्याल रखें। क्लास कैसी लगी जरूर बताएं, ठीक है। जय महाकाल। जरूर कमेंट करिए जाने से पहले।